हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। कल SSC MTS FIRST TIYER का कह सकते हैं कि एग्ज़ाम का रिजल्ट आया। आप लोगों ने तो रिजल्ट तो देख ही लिया होगा कि किन का सिलेक्शन हुआ है सेकंड स्टेज के लिए और किन का नहीं हुआ है। तो चलिए हम बात करते हैं कि जो फर्स्ट स्टेज में कितने लोग पास हुए हैं और कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, तो क्या कारण हो सकता है और उनका रिजल्ट कब तक आएगा और आपका जो सेकेंड स्टेज जो एग्ज़ाम होने वाला है चौबीस नवंबर को, उसमें क्या पूछा जाएगा, इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, एकदम विस्तार से बता रहा हूँ कि कितने लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया था और कितने लोगों ने पेपर दिया और कितने लोग पास हुए। अभी आपको डाटा थोड़ा सा हैरान करने वाला है कि इतने लोगों ने फॉर्म भरा और इतने लोगों ने एग्जाम दिया और पास कितने लोग हुए हैं। तो चलिए हम बात करते हैं कि अगर रजिस्ट्रेशन की मैं बात करूँ, रजिस्ट्रेशन देखिए मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ। तो रजिस्ट्रेशन जो किया गया था वो अड़तीस अड़तीस लाख अट्ठावन हज़ार, इसका मतलब क्या हो गया कि साढ़े अड़तीस लाख स्टूडेंट ने बॉय और गर्ल सभी मिला के कह सकते हैं इस फॉर्म को फॉर्म का फॉर्म को भरा हुआ था। साढ़े अड़तीस लाख लोगों ने फॉर्म को भरा था। अब बात करते हैं कि जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। तो एग्ज़ाम की बात किया जाए तो इसका आधा कर लीजिए, आधा कितना हो गया उन्नीस लाख उन्नीस हज़ार, कहीं कहीं उन्नीस मिलेगा, कहीं कहीं मतलब उन्नीस लाख बीस हज़ार, इतना मतलब समझ सकते हैं कि उन्नीस लाख से अधिक लोगों ने इस एग्ज़ाम को दिया था। अब बात करते हैं कि इसमें से पास कितने लोग हुए हैं टोटल अगर बात किया, क्योंकि दो कैटेगरी से रिजल्ट आपका आया है। अभी हम बात करेंगे कि कौन-कौन से कैटेगरी। तो टोटल पास स्टूडेंट की बात किया जाए जिसमें बॉय और गर्ल दोनों हैं तो वो ग्यारह ग्यारह, देखिए इस तरह से आप याद कर सकते हैं, एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ, इतना समझ सकते हैं कि साढ़े अड़तीस लाख लोगों ने फॉर्म को भरा था और उन्नीस उन्नीस लाख बीस हज़ार लोगों ने पेपर दिया था। उसमें पास कितने हुए, एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ स्टूडेंट जो हैं इस एग्ज़ाम को पास करके सेकेंड स्टेज में जाने के लिए क्वालिफाई कर लिए हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि दो कैटेगरी में आपका रिजल्ट जारी किया गया है, तो कौन-कौन से, तो मैं भी दो कैटेगरी बना ले रहा हूँ। एक है आपका एज के वाइज के निकाला गया है, पहली बार निकाला गया है अट्ठारह से पच्चीस साल के कितने लोग पास हुए हैं ये निकाला गया है। उसके बाद अट्ठारह से सत्ताईस के बीच में जो लोग का एज या जिनका एज पड़ता है जिन स्टूडेंट का, उसमें कितने लोग पास हुए हैं। तो अट्ठारह से पच्चीस में जिनका एज आता है उसकी अगर बात की जाए कि पास स्टूडेंट की, तो चौरासी हज़ार सात सौ अठहत्तर छात्र इसमें पास हुए हैं। छात्र और छात्रा दोनों, इसका मतलब समझ सकते हैं स्टूडेंट ही कहिए। और अट्ठारह से सत्ताईस के बीच में जिनका एज आता है, अगर उसमें बात किया कि कितने लोग पास हुए हैं, तो इसमें है छब्बीस हज़ार तीन सौ चौरासी स्टूडेंट कह सकते हैं कि इसमें पास हुए हैं। तो आप एक डाटा देख सकते हैं, अगर ये जो चौरासी हज़ार सात सौ अठहत्तर और छब्बीस हज़ार तीन सौ चौरासी को जोड़ेंगे तो वही आपका एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ आएगा, जो ये कह सकते हैं कि इस वर्ष के पास आउट हैं। और जो अगला जो आपका सेकेंड स्टेज चौबीस कह सकते हैं नवंबर को होगा, ये दोबारा कह सकते हैं कि पेपर को देंगे।
तो चलिए अब बात करते हैं कि आपका जो आंसर की आ चुका है, आंसर की आपका कल ही जारी किया गया है। तो आप लोग अपने आंसर की में अगर कोई आपको आंसर जो कह सकते हैं, जैसे होता नहीं कि हमारा ये क्वेश्चन हमको सही लग रहा था और हमने सही किया था लेकिन वहाँ से आंसर गलत कर दिया गया है, तो कोई भी आपको ऑब्जेक्शन लगता है तो आप पाँच नवंबर जो कर सकते हैं कि कल ही था, पाँच नवंबर से आपके पास चार दिसंबर के तक आपके पास डेट है। आप अपना जो भी क्वेश्चन में कोई भी कह सकते हैं आपने आंसर किया और गलत शो कर रहा है, ऐसा कुछ भी आपको लगता है यार कि मिस्टेक हो चुका है, तो आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो आपके पास समय लगभग एक महीने का है, तो आप कभी भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि जो सेकेंड स्टेज होगा आपका कब होगा। तो सेकेंड स्टेज का डेट आ चुका है, वो आपका चौबीस नवंबर को होगा। पहले ये एग्ज़ाम सत्रह नवंबर को होने वाला था, लेकिन आपका बढ़ा दिया, इसीलिए जो आपका रिजल्ट आने वाला था ये, ये भी कह सकते हैं कि पच्चीस अक्टूबर से बढ़ा के पाँच नवंबर कर दिया गया था। और आपका एडमिट कार्ड कब आएगा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको चौदह दिन, जैसे चौबीस नवंबर को आपका एग्ज़ाम है, इससे चौदह दिन पहले, इसका मतलब हो गया कि दस नवंबर को आपको ये पता चल जाएगा कि आपका सेंटर कहाँ पे गया है, इलाहाबाद, गोरखपुर, जहाँ भी आपने, लखनऊ, कहाँ पे, जैसे इस तरह से एसएससी ने जहाँ पे आपको भेजा होगा वहाँ पे जाएगा। इसके चार दिन पहले, एग्जाम के चार दिन पहले, इसका मतलब क्या होगा कि बीस नवंबर को आपको कह सकते हैं कि आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, चाहे एसएससी की जो official website है वहाँ से देख सकते हैं या सरकारी रिजल्ट से आप अपना जो कह सकते हैं कि एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो पेपर होगा, सेकेंड स्टेज जो पेपर होगा, ये आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, आपको इसमें लिखना होगा। इसमें कह सकते हैं कि किस भाषा में आप लिख सकते हैं, तो जो संविधान की आठवीं अनुसूची में जो बाईस भाषाएँ हैं उनमें से किसी भी भाषाओं में आप कह सकते हैं कि जो निबंध लिखना होता है पचास नंबर का होता है, उसमें आप कह सकते हैं, और तीस मिनट का ये एग्ज़ाम होता है और तीस नंबर इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन होता है। अगर आप तीस नंबर लाते हैं तो आप पास माने जाएंगे। तो ये आपका पेपर चौबीस नवंबर को होगा। अब बात करते हैं कि कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका रिजल्ट नहीं आया या वो फेल या पास नहीं है, तो इतने जो संख्या है इनकी अगर मैं बात करूँ संख्या, तो बारह ऐसे छात्र हैं जिनका रिजल्ट नहीं आया है। तो वो परेशान ना हो, अगर ये भी वीडियो को देख रहे हैं तो इसी तरह से KLD CLASSES में बने रहेंगे तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि कब आपका रिजल्ट आ जाएगा। क्योंकि अभी कह सकते हैं कि बोर्ड के माध्यम से ये कहा गया कि इनका जो बारह स्टूडेंट है इनका रिजल्ट इसलिए रोक दिया गया है कि उनके जो कह सकते हैं कि डाटा है उनमें कुछ मिस्टेक आ चुका था, इसीलिए कह सकते हैं कि ये आपका रोक दिया गया और जल्द ही आपका ये आंसर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो इसी तरह से अगर आपको लेटेस्ट information चाहिए तो आज ही KLD CLASSES को Subscribe करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जो भी दोस्त SSC MTS का फर्स्ट ईयर का जो कह सकते हैं फर्स्ट ईयर जो कह सकते हैं या फर्स्ट टायर का एग्जाम दिए थे और वो पास हुए हैं, अगर सेकेंड स्टेज में जा रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही कह सकते हैं कि फ़ायदेमंद होगा। इसी प्रकार से लेटेस्ट information पाने के लिए आज ही KLD CLASSES को Subscribe करिए। इसी प्रकार से बने रहें। आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।